Namaskar doston, स्वागत है एक और नई वीडियो में, एक और नए अपडेट में। मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं technology up. आप सभी PF मेंबर्स के लिए एक और नया अपडेट लेके हाजिर हो गया हूं और अपडेट निकल के आ रहा है EPFO की तरफ से। और ये जो अपडेट है आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लीज इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरी वीडियो देखना, अच्छी तरह से समझना जो बातें मैं आपको बताऊंगा, अदरवाइज आपका जो क्लेम है वो फंस जाएगा, आपको दिक्कत आएगी। तो इस वीडियो को पूरी देखेगा। वीडियो में आगे बढ़े, आपको अपडेट के बारे में बताऊं उससे पहले बताइएगा ये जो कैप है आपको कैसी लगी। कैप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये हमें आपके pradeep भाई को यूट्यूब की तरफ से मिली है, तो कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं इस नए अपडेट के बारे में। तो देखिए, अभी काफी सारे PF मेंबर्स को पिछले कुछ दिनों से दिक्कत आ रही है, वो अपना क्लेम सबमिट नहीं कर पा रहे हैं अपना एडवांस में या फिर पूरा PF का पैसा निकालने के लिए जो Umang App है उसके माध्यम से जब क्लेम की रिक्वेस्ट सबमिट करते हैं तो वहां पर कुछ ना कुछ एरर आ जाता है, या फिर क्लेम जब सबमिट हो जाता है तो उसके बाद वो UAN मेंबर पोर्टल पर लॉगिन करके देखते हैं तो वहां पर दिखाई नहीं देता। या फिर आप Umang App के माध्यम से PF बैलेंस पता करना चाहते हो या फिर KYC कर रहे हो, कोई भी काम कर रहे हो Umang App के माध्यम से, तो अभी मत कीजिए। अभी Umang App पर EPFO की सर्विस अवेलेबल नहीं है। Umang App पर अभी PF से रिलेटेड कोई भी काम नहीं हो रहा। ये बात मैं खुद से नहीं कह रहा, EPFO ने खुद इसके बारे में जानकारी दी है। और मेरे को काफ़ी सारे कमेंट भी आ रहे थे कि Umang App पर जो है हम PF से रिलेटेड कोई भी काम नहीं कर पा रहे, दिक्कतें आ रही है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ EPFO ने क्या जानकारी दी है Umang App के बारे में। यहाँ पर मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गया हूँ और EPFO की जो ऑफिशियल वेबसाइट है E P F India dot G O V dot I N, इसको मैंने ओपन कर लिया है। और मैं आज यहाँ पर दिखा देता हूँ, आज है 2 अप्रैल 2024, दोपहर के पंद्रह बजकर अड़तालीस मिनट, मिनट हो गए हैं। जब EPFO की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको एक रेड कलर में मैसेज फ्लैश होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। देखिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा जब वेट करेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए ये रहा, देखो EPFO service presently not available in Umang app will continue to remain available through web. यानी कि EPFO की जो सर्विस है वो Umang App पर अभी करंट में अवेलेबल नहीं है, वेब प्लेटफॉर्म के माध्यम से सारी सर्विस अवेलेबल है। तो अभी आप उमंग जो ऐप है उसको यूज मत कीजिए, वहां से आप PF एडवांस के लिए या फिर पूरा PF का पैसा निकालने के लिए रिक्वेस्ट आप सबमिट मत कीजिएगा। यहाँ पर EPFO ने बता दिया है। बाकी EPFO का ये जो UAN मेंबर का पोर्टल है, यहाँ पर लॉगिन करके आप रिक्वेस्ट सबमिट कर दीजिए। यहाँ पर बिल्कुल कोई भी दिक्कत नहीं आ रही। यहाँ पर दोबारा से मैं आपको दिखा देता हूँ मैसेज यहाँ पर फ्लैश होता हुआ, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये एक जानकारी आप सभी PF मेंबर्स के साथ शेयर करनी थी, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पर मैसेज आपको देखने को मिलेगा, ये देख सकते हो यहाँ पर आ गया है EPFO service presently not available in Umang app. तो Umang App पर अभी EPFO की जो सर्विस है वो करंट में प्रेजेंट में अवेलेबल नहीं है। यहाँ पर बताया है EPFO ने कि जो सर्विस अवेलेबल है वो थ्रू वेब प्लेटफॉर्म के थ्रू अवेलेबल है, यानी कि इनका जो यूएन मेंबर का जो पोर्टल है उसके माध्यम से आप अपना PF से रिलेटेड कोई भी काम करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो EPFO ने बता दिया है, EPFO आप समझदार हो गया है। पहले EPFO कोई मेंटेनेंस की दिक्कत आती थी, यूएन मेंबर पोर्टल नहीं चलता था या फिर Umang App पर कोई दिक्कत आती थी तो बताता नहीं था, कोई भी अपडेट नहीं देता था। बट अब जो है EPFO की ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर अपडेट हमें देखने को मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा EPFO बताता है, तो जिससे कि PF मेंबर्स को पता रहे। तो अगर आपको रिक्वेस्ट सबमिट करनी है तो ये जो यूएन मेंबर का जो पोर्टल है इसको ओपन कीजिए, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और यहाँ पर अपनी पूरी डिटेल मेंशन करके लॉगिन करके आप अपनी KYC भी कर सकते हो। और PF का पैसा एडवांस में निकालना है या फिर पूरा PF का पैसा विड्रॉ करना है तो यहाँ से आप रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। अभी Umang App के माध्यम से, जो Umang App है उसके माध्यम से रिक्वेस्ट मत सबमिट कीजिए। ये एक जानकारी आप सभी PF मेंबर्स के साथ शेयर करनी थी। बाकी अगर आप सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारा जो Telegram चैनल है उसको जरूर ज्वाइन कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, आगे आगे दीजिएगा, मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ। अपने ख्याल रखेगा। Thank you so much.